हेलो एंड welcome back. आज के वीडियो में बात करने वाले हैं मेरे एक्सपीरियंस की। मैंने रिसेंटली ही जो है एसबीआई से इंडिया पोस्ट के अंदर अपना जो पीएफ का अकाउंट है वो एक्चुअली ट्रांसफ़र करवाया है। तो मैं आपको वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कि क्या स्टेप्स मैंने फॉलो किए और कितना टाइम मुझे लगा ये सारी प्रोसेस कंप्लीट होने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे जो पहला स्टेप था वो था मुझे एसबीआई बैंक के अंदर जाना है और वहाँ पे PF transfer की रिक्वेस्ट देनी है। मैं जैसे ही बैंक में जाता हूँ तो वहाँ पे पता चलता है कि यार उनके पास एक्चुअली फॉर्म ही नहीं है। तो आपको सबसे पहली चीज़ ये करनी है, इधर आप जो है पीएफ जो ट्रांसफ़र है उसका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन डाउनलोड करके फिल करके वहाँ लेके जा सकते हैं। तो ऐसे में ये फॉर्म वगैरह आपको खुद ही लेके जाना पड़ेगा। दूसरी चीज़ मेरे केस में हुआ ये कि उन्होंने मुझे फॉर्म्स नहीं दिए, लेकिन वहाँ पे मैंने रिटर्न एप्लीकेशन एक्चुअली दी PF transfer करने की। तो वहीं पे मैंने जो है बैंक के अंदर एक ए फोर साइज पेपर के ऊपर वो पूरी एप्लीकेशन लिखी कि ब्रांच मैनेजर और वो सारी डिटेल मैंने डाली। यहाँ पे मुझे रिसेंटली भी कुछ कमेंट्स आए हैं कि फॉर एग्जांपल SBI दिल्ली है तो वहाँ पे मैं क्या एड्रेस रखूँ, क्या रखूँ जिससे कि वो स्पेसिफिक ब्रांच में जाए। तो देखिए, जैसे आप कोई भी आ, मेल पोस्ट भेजते हैं तो वहाँ पे अपना पूरा एड्रेस लिखते हैं, पिन कोड लिखते हैं जिसके पास आप भेज रहे हैं। तो वही चीज़ आपको जब PF transfer का जो फॉर्म फिल कर रहे होंगे वहाँ पर भी लिखना होगा। फॉर एग्जांपल आप एसबीआई से इंडिया पोस्ट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा लाइक सब पोस्ट मास्टर या पोस्ट मास्टर, फिर लिखना पड़ेगा like India post. For example आप आनंद विहार या पालम से हैं तो आपको लिखना पड़ेगा आनंद विहार, फिर दिल्ली, फिर साथ में पिन कोड। तो पूरा एड्रेस उस पर्टिकुलर ब्रांच का आपको देना होगा, तभी जो है सही तरीके से ये हो पाएगा। जैसे आप PF transfer की रिक्वेस्ट वहाँ पे देते हैं तो बैंक जो है बोलता तो वैसे एक या दो दिन का है, लेकिन नॉर्मली मेरे केस में एसबीआई ने तकरीबन पाँच दिन लिए उस रिक्वेस्ट को जो है प्रोसेस करने में। पाँच दिन के बाद वो क्या करते हैं कि आपका जो चेक है पीएफ के अंदर जितना भी अमाउंट है वो पर्टिकुलर अमाउंट उस चेक के ऊपर लिख के डायरेक्टली जिस भी बैंक या इंडिया पोस्ट के अंदर आप ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं वो डायरेक्टली उनके एड्रेस के ऊपर भेज देते हैं। दूसरी चीज़ आपको ये करनी है कि जहां पर भी आप जो है ट्रांसफ़र करवा रहे हैं उनके कॉन्टैक्ट नंबर लेके आ सकते हैं। मेरे केस में जैसे इंडिया पोस्ट था, गवर्नमेंट एंटिटी है, तो उन्होंने मुझे कांटेक्ट नहीं किया कि आपका फॉर्म पहुंच चुका है। मैं खुद ही जो है फ्रीक्वेंटली जाके चेक करता रहता था। तो तकरीबन सेवन डेज़ के अंदर ही पूरा प्रोसेस हो जाता है कि वहाँ पे मेरा जो है चेक और जो डिटेल्स थी वो पहुँच जाती हैं। वहाँ पे इंडिया पोस्ट पे जाके मुझे दोबारा से पीएफ ओपनिंग का एक जो अकाउंट है वो वहाँ पे फिल करना पड़ता है। वो होता सिर्फ इतना है कि इंडिया पोस्ट को एक्चुअली उसकी बेसिक सी केवाईसी करनी होती है कि हाँ ये डिटेल्स हैं। वहाँ पे वो चीज़ें दोबारा से प्रोसेस होती हैं क्योंकि इंडिया पोस्ट वो जो चेक पहुँचा है वो चेक आपके पीएफ जो अकाउंट है उसके अंदर ट्रांसफ़र करना होता है।
यहाँ पे उन्होंने तकरीबन इस पूरी प्रोसेस में तीन वीक का टाइम लिया एक्चुअली पूरा प्रोसेस होने में। मोस्टली उनको प्रॉब्लम ये आती है कि जब न्यू अकाउंट जब आप अकाउंट ट्रांसफ़र करवाते हैं तो 1.5 लाख से ज़्यादा ट्रांसफ़र होते नहीं है। अगर उससे ज़्यादा आपका पीएफ का अमाउंट है तो उनको वो एक्चुअली थोड़ी प्रॉब्लम आती है, जो कि मेरे केस में भी हुआ। तो ऐसे में तकरीबन तीन वीक उसमें लग गए। उसके बाद वो अकाउंट जो है पूरी तरह स्टार्ट हो गया, उसके अंदर जो भी अमाउंट था वो सही से रिफ्लेक्ट हो गया। जब आप फॉर्म ट्रांसफ़र की रिक्वेस्ट देते हैं, फॉर एग्जांपल एसबीआई में जो है मैंने दी थी, तो उस केस में आपको वहाँ पे जो पीएफ है उसकी पासबुक भी सबमिट करवानी होती है। ऐसे ही जैसे ही आपका अकाउंट एक्चुअली इंडिया पोस्ट के अंदर ओपन हो जाता है तो कुछ इस तरह की आपको एक पासबुक जो है वो दी जाएगी। ये आपको जो है हमेशा अपने पास रखनी होगी, क्योंकि इसी के अंदर जो भी आपकी एंट्रीज होंगी, जब भी आप पीएफ के अंदर जो पैसा अकाउंट जो ट्रांसफ़र वगैरह करवाएंगे तो सारी डिटेल इसमें एक्चुअली रहेंगी। और जब ये मच्योर होगा तो आपको जो है उसमें निकलवाने वगैरह में भी इस तरह की पासबुक आपके पास एक होनी चाहिए। तो इस तरह की एक छोटी सी एक्चुअली पासबुक देता है। वहीं पे एसबीआई की पासबुक जो है नॉर्मली एक रेक्टेंगल शेप में होती है, तो वो आपको जब भी ट्रांसफ़र आप की रिक्वेस्ट देंगे तो वहाँ आपको सबमिट करवानी पड़ेगी एसबीआई के अंदर या जो भी आपका बैंक है उसके अंदर वो अकाउंट क्लोज हो पाए। लेकिन उससे पहले आपको बस एक चीज़ ये कर लेनी है कि यार उसकी जितनी भी जो ट्रांजैक्शंस है या जो भी अमाउंट है उसकी आपको एक पीडीएफ रख लेनी है फ्यूचर रेफरेंस के लिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो आप एक रख लीजिएगा ताकि अगर आपको कभी भी लगे कि यार कोई अमाउंट में गड़बड़ है, इंटरेस्ट नहीं मिला, तो एटलीस्ट आप कंसर्न रेज कर पाएँ। ये सारी प्रोसेस अगर आप गवर्नमेंट बैंक के थ्रू करवाते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको खुद करनी पड़ेंगी। वहीं पर अगर प्राइवेट के अंदर करवा रहे हैं तो वो जो असिस्टेंट मैनेजर या जो मैनेजर होते हैं वो आपकी हेल्प करेंगे इस सारी प्रोसेस के दौरान। लेकिन फिर भी आपको ये प्रोसेस हो सकता है थोड़ा लेंदी लगे, लेकिन हाँ तकरीबन एक महीने का टाइम लगे, क्योंकि दोनों जो है एसबीआई भी गवर्नमेंट का है और इंडिया पोस्ट भी गवर्नमेंट का है, तो यहाँ पे इनकी प्रोसेस होने में थोड़ा सा टाइम जो है लग चुका है। लेकिन उन्होंने मुझे बोला है कि आपका एक भी मंथ का कोई भी इंटरेस्ट जो है कोई इशू नहीं आएगा, आपको पूरे ट्वेल्व मंथ का जो इंटरेस्ट है वो मिलेगा। अदरवाइज होता यही है कि एक या दो मंथ जितना भी प्रोसेस में टाइम लगा तो आपका एक या दो मंथ का वो इंटरेस्ट एक्चुअली ख़त्म कर देते हैं, हटा देते हैं, वहाँ पे होता नहीं है। उन्होंने मुझे ऐसा बोला है, लेकिन थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को या उसके बाद जब भी वो ट्रांसफ़र होगा तब मुझे चेक करना होगा कि क्या वो पूरा मुझे मिला है या कुछ डिटेक्ट हुआ है, तो वो चीज़ें तो बाद में पता चलेंगी। तो ये था एक्चुअली पूरा प्रोसेस ट्रांसफ़र करने का। एप्लीकेशन वगैरह कैसे करनी होती है वो मैं प्रीवियस वीडियोस हैं उनके अंदर बता चुका हूँ कि ऑनलाइन आपको कहाँ से वो फ़ोन डाउनलोड करना है, क्या-क्या डिटेल्स भरनी है, वो सारी चीज़ें प्रीवियस वीडियो में मैं ऐड कर चुका हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको रिटर्न फॉर्म का भी एक वीडियो बनाऊँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, वो भी मैं आप लोगों के लिए एक्चुअली क्रिएट कर दूंगा। तो आज की वीडियो में इस प्रोसेस के रिगार्डिंग इतना है। अगर आपकी कोई भी डाउट है तो आप मुझे बता सकते हैं, फ्यूचर वीडियोज़ में उस वीडियो में ऐड कर दूंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।